Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो गुड न्यूज़ है, assistant professor एक मैंने पहले वीडियो बनाई थी और आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स को पता होगा कि यूजीसी ने एक नई पब्लिक नोटिस जारी की थी कि assistant professor of practice नाम से पोस्ट क्रिएट किए जाएंगे, जहां पर NET SET या PhD किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो the double entry होगी, एक तो होगी NET SET PhD के थ्रू assistant professor की रिक्रूटमेंट और दूसरी होगी जिनके पास कुछ एक्सपीरियंस है किसी भी फील्ड में और NET SET PhD की वहाँ ज़रूरत नहीं होगी। तो फर्स्ट वैकेंसी मुझे नज़र आई जो कि assistant professor के लिए भी है और assistant professor of practice के लिए भी है। तो ये पहली वैकेंसी है जो यूजीसी की उस सर्कुलर के बाद मुझे नज़र आई। तो चलिए आगे बढ़ते, कहाँ से नोटिस रिलीज़ की गई है और क्या रिक्वायरमेंट बताई जा रही है। अगर NET SET PhD नहीं चाहिए तो क्या रिक्वायरमेंट होगी। सैलरी भी बहुत अच्छी है, एटी सेवन थाउजेंड से लेकर ninety five thousand rupees per month. और एक अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर जो एज लिमिट दी है वो है 65 इयर्स तक के कैंडिडेट यहाँ पर एप्लीकेशन डाल सकेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसमें तीन टाइप के हैं। सबसे पहले है educational qualification and experience for assistant professor other than engineering and technology, और एक है information technology and applied engineering technology. तो जो नॉर्मल अपने सब्जेक्ट्स है वैकेंसीज जो, uh, उसमें 55% मास्टर डिग्री और NET चाहिए या फिर PhD चाहिए। PhD कभी भी की हुई है तो चलेगा। और दूसरी है कि अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या ENGINEERING के लिए है तो फिर सिर्फ मास्टर डिग्री है फर्स्ट क्लास ENGINEERING में तो आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं। तो ये जो ENGINEERING वाला सब्जेक्ट है इसके लिए तो कुछ भी नहीं चाहिए, कोई एक्सपीरियंस भी नहीं चाहिए। और एक है तीसरी वैकेंसी, तीसरे टाइप की entry, assistant professor of practice. तो यहाँ पर क्या मांगा जा रहा है, master degree in relevant field of expertise with minimum 5 year of experience. तो 5 ईयर ऑफ एक्सपीरियंस मतलब कहीं पर भी आपने काम किया, किसी इंडस्ट्री में काम किया, बैंक में काम किया, कंपनीज में काम किया, कॉरपोरेट में, या आपने टीचिंग का काम किया, 5 साल का एक्सपीरियंस है और मास्टर डिग्री है कंसर्न सब्जेक्ट में, तो आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। तो ये पहली बार किसी वैकेंसी में मुझे ये assistant professor of practice के लिए भी स्पेस नज़र आया, तो अच्छा लगा मुझे। ये नोटिफिकेशन जारी की गई Rashtriya Raksha university and institute institution of national importance, Gujarat Gandhinagar में है। सैलरी बहुत अच्छी है, eighty seven thousand to ninety five thousand. फिलहाल ये 1 ईयर के लिए, लेकिन मेरा कहने का ये था कि जब एक बार assistant professor of practice किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी ने इस तरीके से एंट्री लेना शुरू कर दिया कि आपके पास 5 साल की एक्सपीरियंस है तो आप एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए without NET SET PhD भी, तो धीरे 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 ये चीज़ें आपको परमानेंट वैकेंसीज़ में भी नज़र आने लग जाएंगी। एक बार अगर यूजीसी की नोटिस फाइनल सर्कुलर आ जाती है तो ये नज़र आने लगेगी आपको सभी यूनिवर्सिटीज़ में, और कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं परमानेंट वैकेंसीज़ में भी नज़र आने लग जाएंगी। तो ऐसा नहीं है कि NET SET PhD को नहीं लेंगे, वो भी एक पॉइंट रहेगा, वो भी एक एंट्री का ये रहेगा। और दूसरी तरह से एंट्री ऐसे भी होगी WITHOUT NET SET PhD अगर पाँच या उससे ज़्यादा साल की एक्सपीरियंस है किसी भी तरीके की आपके पास, टीचिंग या नॉन टीचिंग कुछ भी। तो अभी ये सब्जेक्ट है यहाँ पे forensic science, law, maritime law, criminology और behavioural science, security studies, police administration, international relation, information technology, applied engineering technology, digital cyber और forensic, English linguistic, physical education. तो मैंने आपको बताया तीन तरीके हैं। पहला तो अगर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इन और ये जो है अप्लाइड ENGINEERING टेक्नोलॉजी, इसमें मास्टर डिग्री है सिर्फ फर्स्ट क्लास के साथ, तो ना तो एक्सपीरियंस की ज़रूरत है ना ही NET SET PhD की, क्योंकि एज पर AICTE। बाकी सब्जेक्ट में या तो NET SET PhD, PhD कभी भी हो, ऐसा कुछ नहीं है कि ये ईयर में होना चाहिए, वो कभी भी आपने PhD की हुई है या फिर NET किया हुआ है या फिर आपके पास NET PhD कुछ भी नहीं है बट फाइव इयर्स की एक्सपीरियंस है, तो भी आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं। सैलरी अच्छी है, एज लिमिट 87 टू 65 ईयर्स। और इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट की वो पेज है जहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगी और ये डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट मिलेगी। सब्जेक्ट मैंने आपको बता दिया है क्या क्या क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, तीन तरीके की है क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट, वो सारी चीज़ें पढ़ के एप्लीकेशन आपको भेजनी है। यहाँ पर कुछ डिक्लेरेशन फॉर्म है, ये सब भी आप डाउनलोड कर लें, फिल कर लें। पूरी सिस्टमेटिक गुजरात है, गुजरात में है जॉब लोकेशन, तो वो आप चेक कर लें। आप में से जो भी, मेरा ये वीडियो बनाने का खास मतलब ये था कि कुछ अलग टाइप की भी वैकेंसी आ रही है, तो आपकी एप्लीकेशन पहुंच जानी चाहिए। एप्लीकेशन हार्ड कॉपी पॉइंट नाइन पढ़ लें एडवर्टीजमेंट की, पेज नंबर थ्री पीडीएफ की पेज नंबर थ्री में पॉइंट नाइन पढ़ लें तो आपको पता चलेगा कैसे भेजना है। यहाँ पर लिखा है स्पीड पोस्ट, RPAD या फिर कुरियर या फिर पर्सनली भी जाकर ड्रॉप कर सकते हैं। तो ये चार तरीके दिए हुए हैं। RPAD, ये जब आप वहाँ पर जाएंगे तो वो आपको बताएंगे RPAD क्या होता है पोस्ट ऑफिस में। स्पीड पोस्ट से भी भेज सकते हैं या कुरियर से भेज सकते हैं या पर्सनली ड्रॉप कर सकते हैं। सिक्स मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक आपकी एप्लीकेशन हर हालात में पहुंच जानी चाहिए, तभी वो कंसिडर की जाएगी। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप, आप स्विच करना चाहते हैं तो टीचिंग, मतलब टीचिंग में आना चाहते हैं, आपके पास नहीं है NET SET PhD but आपने कहीं काम किया हुआ है, तो ये बहुत अच्छा मौका है उनके लिए एंटर करने का। आप सभी को best wishes, thank you very much. ये जो स्क्रीन आप देख रहे हैं ऑफिशियल वेबसाइट, अगर इसकी लिंक अगर आप चाहते हो तो मेरे इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक करें, लिंक आपको ज़रूर मिलेगी। इस तरह की और भी वैकेंसीज अगर आती है तो मैं ज़रूर अपने वीडियोज़ में कवर करूँगी। ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करें वीडियोज़ को।